Pakistan में इस वक्त जो बड़ी खबर आ रही है वो ये है कि Pakistan में पंजाब के गवर्नर को पद से हटा दिया गया है। चौधरी मोहम्मद सरवार को गवर्नर पद से हटा दिया गया है। और आपको बता दें कि आज पंजाब में सीएम के लिए इमरान और विपक्ष के के बीच वोटिंग होगी, तो पंजाब प्रांत में भी साख पर है Imran Khan. और सूत्रों के मुताबिक पंजाब के गवर्नर शाहबाज शरीफ के बेटे हमजा शरीफ को मुख्यमंत्री बनाना चाहते थे और इसी के चलते उन्हें हटा दिया गया है पद से, और वो पद पर बैठकर फेवर करें इससे पहले Imran Khan ने कहा जा रहा है कि उन्हें हटा दिया है। यही वजह है कि उन्हें गवर्नरशिप से अपने हाथ धोने पड़े। Pakistan के पंजाब प्रांत में विधानसभा में वहां पर भी आज वोटिंग होनी है। करीब साढ़े ग्यारह बजे ये वोटिंग होने वाली है और उससे पहले ये बड़ी खबर आ रही है कि गवर्नर को, पंजाब के गवर्नर को पद से हटा दिया गया है। संविधान के मुताबिक डिप्टी स्पीकर होंगे गवर्नर और गवर्नर किसी तरह की फेवरेटिज्म ना करे, कोई पक्षपात ना करे, इसी डर से उन्हें पद से हटा दिया गया। तो ये जो बड़ी खबर आ रही है इस वक्त Pakistan के पंजाब प्रांत से, वो बेहद अहम है। और यहाँ की वोटिंग का क्या असर हो सकता है नेशनल असेंबली की वोटिंग पर, आ, इस बारे में जिक्र करना चाहूंगी। मेरे साथ प्रणय उपाध्याय मेरे, मेरे सहयोगी यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। प्रणय, पंजाब और इस्लामाबाद का कनेक्शन क्या आप समझा पाएंगे हमें?
बिल्कुल, बहुत ही रोचक कनेक्शन है। कहा जाता है कि Pakistan की पॉलिटिक्स का 80% हिस्सा पंजाब की पॉलिटिक्स से तय होता है। और आप देखें कि ये जो झगड़ा था इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह थी कि उस्मान बुजदार जो कि इस्लाम जो कि पंजाब के मुख्यमंत्री थे, उनको हटाने को लेकर फौज कह रही थी, उनको हटाने को लेकर उनकी काफ़ी नाराजगी थी। लेकिन इमरान का एक फेवरेटिज्म था, या कह लीजिए कि इमरान ने उसे अपना एक प्रेस्टीज इशू बना लिया था और उन्होंने उस्मान बुजदार को नहीं हटाया। और इसके कारण जो सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप है उसमें खटास आई, क्योंकि पंजाब की पॉलिटिक्स न केवल पंजाब Pakistan की सियासत तय करती है, बल्कि पाकिस्तानी मिलिट्री की सियासत जो वहां का पावर इक्वेशन है उसको भी तय करती है। और ऐसे में अगर पंजाब के चीफ मिनिस्टर को लेकर सिविल मिलिट्री रिलेशन खराब हो रहे हैं तो ये इंडिकेटर था Imran Khan के लिए, उन्हें समझना चाहिए था कि ये कुछ रेड लाइंस हैं जो Pakistan की पॉलिटिक्स के। क्योंकि प्रीति, ये समझना चाहिए कि Pakistan में अभी भी डेमोक्रेसी जो है वो कमजोर है, वो वो उतनी ताकतवर, उतनी स्ट्रांग नहीं है, उसकी रूट्स नहीं है, वो बहुत डिपेंडेंट है। जो सो कॉल्ड शब्द इस्तेमाल किया जाता है एस्टैब्लिशमेंट, वहां एस्टैब्लिशमेंट यानी फौज और जो दूसरे इदारे हैं या कह लीजिए दूसरे इंस्टीट्यूशंस हैं, उनका एक अलग अपना रुतबा और दबदबा है। और ये जो पॉलिटिक्स थी, ये जो चेंज वो करना चाहते थे, आप देखें पीटीआई के अपने दो धड़े, यानी जो तरीन ग्रुप है वो और जो आलम ग्रुप है वो, दोनों ही टूटकर कल रात अलग हो गए।
जी
तरीन ग्रुप पहले ही कह चुका था, शाहिद आलम ने कल मुलाकात की है पीटी पीएमएलएन के नेताओं से, और हमजा शरीफ को चीफ मिनिस्टर बनाने को लेकर पूरी तैयारी हो चुकी। परवेज इलाही का कार्ड खेला था लेकिन वो चलता नजर नहीं आ रहा है।
ठीक है प्रणय, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि संकेत काफी समय से मिल रहे थे Imran Khan को, लेकिन उसके बावजूद वो एक के बाद एक नो बॉल डालते रहे और आज अंजाम उनके सामने। क्या क्लीन बोल्ड होंगे Imran Khan? इसी बात का जिक्र लगातार चलता रहेगा।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।